21 मार्च 2023 को 6.5 मैग्नीट्यूड के earthquake ने पूरे एनसीआर को हिला दिया। जी हाँ, पूरा एनसीआर डर के साए में जीने लगा कि आखिर क्या earthquake आया है, हमें क्या करना है क्या नहीं करना, किसी को समझ में नहीं आया, तो इसीलिए वो एकाएक घर से बाहर निकल गए। Gurgaon seismic zone 4 के अंदर आता है और एनसीआर पूरे की बात करें तो seismic zone 4 के अंदर आता है। नमस्कार, मैं हूं Pradeep Mishra, the property Mishra show में आपका स्वागत है। यहां हम प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी मार्केट की हकीकत बताते हैं। यहां जैसे मैंने बताया कि एनसीआर पूरा seismic zone 4 के अंदर आता है, तो और कौन-कौन से स्टेट्स हैं जो seismic zone 4 के अंदर आते हैं और Gurgaon की क्या डेमोग्राफी है, क्या यहाँ पर अथॉरिटीज़ ने एक्शन लिया है earthquake आने के बाद, मतलब क्या proactive स्टेप्स गवर्नमेंट और ले सकती है, कैसे ये हमारी डे टू डे लाइफ के ऊपर पड़ने वाला है इसका इम्पैक्ट, और क्या डूज एंड डोंट्स हैं अगर earthquake आता है, ये सारा मैं आज आपको बताने वाला हूं। चलिए शुरू करते हैं। ये जोन आपका High Damage Risk Zone के अंदर आता है, जो कि इसे असाइन किया गया है Gurgaon को 0.24 जोन फैक्टर जोन 4 के अंदर इसे असाइन किया है Indian standard cover practically ever side of civil engineering including structural steel design ने। और कौन-कौन से एरिया आपके इस जोन के अंदर आते हैं, देखिए जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, north Punjab, Chandigarh, western Uttar Pradesh, Terai, major portion of Bihar, north Bengal और capital of country Delhi, Maharashtra, ये सारे एरिया जोन 4 के अंदर आते हैं। Zone 2, 3, 4 maximum considered earthquake के अंदर ये एरिया आते हैं। यहाँ सिर्फ मैं जोन 4 की ही बात नहीं कर रहा हूँ, 2, 3, 5 भी मैक्सिमम कंसीडर्ड जो हाई जोन earthquake जोन है उनके अंदर ये एरियाज आते हैं। 7 फॉल्ट सेस्मिक लाइन जोन्स की बात करें तो उसमें Gurugram रिस्किएस्ट एरिया एनसीआर के अंदर माना जाता है। देखिए यहाँ पर फॉल्ट लाइन है क्या? फॉल्ट लाइन एक तरह से फ्रैक्चर है जहां दो ब्लॉक्स होते हैं, रॉक के दो ब्लॉक्स हैं मान लीजिए, अगर उसके अंदर मूवमेंट होती है तो उसे earthquake कहा जाता है। जब दो ब्लॉक्स स्लोली मूव करते हैं तो ये क्लीप है, अगर वो थोड़ा बड़ा करते हैं तो उसे earthquake कहा जाता है, और जब क्रीप आता है तो ये फ्यू मिलीमीटर से थाउजेंड ऑफ किलोमीटर्स तक हो सकती है। अगर ये ब्लॉक्स पूरी तरह से एक्टिव हो जाते हैं, ये फॉल्ट लाइन जो है, जैसे मैंने बताया 7 फॉल्ट लाइन में से Gurugram भी एक उसके अंदर का पार्ट है, तो अगर ये पूरी तरह एक्टिव होती है तो 7.5 मैग्नीट्यूड का यहाँ earthquake भी पॉसिबल है। अगर हम Gurugram की बात करते हैं तो 20 लाख की पॉपुलेशन है यहाँ पर, और अभी भी यहाँ पे बहुत लॉन्ग जो प्रॉमिस्ड earthquake ऑडिट होने थे वो पूरी तरह से नहीं हुए हैं। यहाँ पर 900 high-rise building है, 108 स्कूल हैं और 500 लार्ज, 5000 मीडियम और पैंतीस सौ thirty five hundred small scale industries हैं यहाँ पर। Gurgaon के डीसी ने ऐसी buildings जो कि 10 फ्लोर से ऊपर High-rise building है, वहाँ high security earthquake security system install करने के लिए यहाँ पर ऑर्डर्स दे दिए हैं। इस पूरे प्रकरण को फाइनलाइज करने के लिए करीब एक महीने का समय एस्टिमेटेड था और उसके बाद इसको इंस्टॉल करने के ऑर्डर्स दिए गए। मतलब अभी जो स्टेज है वो इसके पूरा जो फाइनलाइज कैसे प्रोजेक्ट किया जाए, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को पूरा सभी buildings के अंदर इंस्टॉल कराना है, तो इसको फाइनल स्टेज में लाने के लिए करीब एक महीने का समय रखा गया है। उसके बाद जो ऑर्डर है उसके बाद उसके इंप्लीमेंटेशन के ऑर्डर हैं। मतलब यहाँ पर अब Gurgaon में earthquake को लेकर सरकार बहुत ज़्यादा सख्त हो रही है, क्योंकि इस टाइप के earthquake और ना हो। जैसे पिछले कुछ दिनों में आपने देखा कई कंट्रीज़ के अंदर earthquake आए हैं और बहुत बड़ा विनाश हुआ है। तो इस बार सरकार सजग हुई है और उम्मीद है ये सजग आगे भी बनी रहेगी। अगर बनी रहेगी तो हम सबके लिए अच्छा है, क्योंकि अगर earthquake के सिस्टम इंस्टॉल होते हैं तो ये हम सबके लिए बहुत बेनिफिट होने वाला है। और यहाँ पर जो कॉस्ट है वो डेवलपर पे डाली गई है। इसके कॉस्ट को, कॉस्ट ऑफ इंस्टॉलेशन है वो डेवलपर बेयर करेगा और कितना होगा और क्या-क्या इसके अंदर फैक्टर्स हैं वो पूरे अभी डिसाइड नहीं हुए हैं। जब आएंगे तो मैं भी आपको तब भी एक नया वीडियो बना के अपडेट करूंगा, क्योंकि यहाँ आपकी जान से ये सीधा रिलेटेड है। सबको अपनी लाइफ प्यारी होती है और हमें आपके अपने साथ-साथ आपकी भी लाइफ प्यारी है। यहाँ पर डीसी के ऑर्डर के हिसाब से सायरन भी इंस्टॉल होगा, जो कि प्राइमरी और सेस्मिक जो वेव्स आती हैं उसको वो पहले थोड़ा जज कर लेता है। जैसे ही वो जज करता है वैसे ही 30 सेकंड के अंदर अंदर वो एक सायरन देगा, जिसकी जो दूरी है वो करीब एक किलोमीटर की दूरी तक की कैपेसिटी का सायरन यहाँ इंस्टॉल करने की बात कही जा रही है, कि इससे सब लोग अवेयर हो पाएँ पहले कि हाँ अब भूकंप आने वाला है, क्योंकि भूकंप जब आने वाला होता है तो कहीं ना कहीं उसकी वेव्स उठती हैं और अगर अच्छे इक्विपमेंट्स इंस्टॉल्ड हैं उस building के अंदर तो वो आपको गेज करके थोड़ा सा पहले बता देते हैं, जिससे आप सेफ्टी प्रिकॉशंस ले सकते हैं। 2016 में जब नेपाल earthquake आया तो उस टाइम पे Gurugram में first Haryana institute of public administration जो हीपा की building के अंदर ये सिस्टम इंस्टॉल किया गया, जो कि 2019 से अब सिस्टम पूरी तरह काम नहीं कर रहा। तो यहाँ पर सिस्टम का इंस्टॉल होना ही ज़रूरी नहीं है, सिस्टम का रेगुलर चेक करना और पीरियोडिकली वो काम कर रहा है नहीं कर रहा है उसको रेगुलर चेक करते रहना, क्योंकि अगर वो इफेक्टिव सिस्टम लगा हुआ है तभी आप उससे सेव हो पाएंगे। एक खाना पूर्ति के लिए सिस्टम लगा देना और फिर बाद में उसका ना काम करना, ये आम लोगों की जान के साथ खिलवाड़ भी हो सकता है इससे। यहाँ पे कंट्रोल रूम को ये भी एश्योर करना है कि लिफ्ट्स विद इन सेकेंड्स यहाँ पर खाली हो जाएं और यहाँ पे इलेक्ट्रिक लाइंस जो हैं वो कंप्लीटली शट कर दी जाएं, क्योंकि इसका भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता है। तो इलेक्ट्रिक लाइंस कंप्लीटली शट हों, लिफ्ट इमीडिएटली वैकेट हो जाएं।
और रेगुलर एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा इसको सरप्राइज चेक करने की बात भी इसके अंदर शामिल है, क्योंकि इंस्टॉल करना ही ज़रूरी नहीं है, रेगुलर अथॉरिटीज़ का उसको चेक करना भी इसमें मैंडेटरी होने वाला है। इवैक्यूएशन रेगुलर ड्रिल्स भी इसके अंदर प्लान के अंदर दिया गया है, जिससे कि आपको रेगुलर ड्रिल के थ्रू ये बताया जाएगा कि कैसे आपको सिक्योरिटी सिस्टम पे रिएक्ट करना है, कैसे अलार्म बजने पे आपको खाली कर देना है स्पेस, उन सब की जानकारी भी residents के बीच में रेगुलर ड्रिल से आपको बताई जाएगी। मतलब घर में अगर आप हैं तो, तो आपको कैसे सेफ होना है, अगर घर से बाहर हैं आपको तो कैसे सेफ होना है, ये सब चीज़ें आपको इस ड्रिल के अंदर बताया जाएगा। मतलब यहाँ residents को भी रेगुलरली एजुकेट किया जाएगा कि earthquake की स्टेज में क्या करना है। वैसे हम आपको इस प्रोग्राम में पूरा बताने वाले हैं कि earthquake की स्टेज में क्या डूज हैं, क्या डोंट्स हैं। आप पूरा प्रोग्राम कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपकी जान के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि आप सेफ रहेंगे तभी अपने परिवार को पूरा सेफ कर पाएंगे आप। आपका सेफ रहना बहुत ज़रूरी है। चलिए अब शुरू करते हैं क्या डूज हैं earthquake आने के ऊपर जो हमें करने हैं। आपको यहाँ पर सबसे पहले अगर आपके सीलिंग में किसी भी टाइप का प्लास्टर क्रैक है या कहीं पर भी कोई क्रैक आपको नज़र आ रहा है, फाउंडेशन में है या कहीं पर भी वॉल पे है, तो सबसे पहले आपको एक्सपर्ट को बुला के उसकी, उसकी जानकारी लेनी चाहिए, उस स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स को वेरीफाई करना चाहिए और अगर ज़रूरत है तो उस क्रैक को आपको फिल करवाना है। क्योंकि एक एक पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये सब आपके काम के हैं, क्योंकि आप इसे नज़रअंदाज करते हैं ये मैं जानता हूँ, लेकिन आपको इसे नज़रअंदाज नहीं करना है, क्योंकि यही छोटी-छोटी चीज़ें भूकंप आने पे आपको सेफ कर सकती हैं। पहला, जैसे मैंने बताया, कोई भी क्रैक है, कहीं पर भी प्लास्टर में है या फाउंडेशन में है या सीलिंग में है, उसको आपको स्ट्रक्चर इंजीनियर को लाके उसके डिफेक्ट को इवेलुएट कराना है और अगर ज़रूरत है तो उसे फिल करना है। फिर आ, आपको जो सरफेस के ऊपर आप जैसे फ़ैन हैंग करते हैं तो उसे एंकर स्पेशल साथ में एक एंकर भी लगाना है, ब्रेस तो लगाना ही लगाना है, साथ में उसे एंकर भी लगाना है। तो मतलब डबल तरह से आपको सिक्योर रहना है, क्योंकि फ़ैन अक्सर देखा जाता है लोग जहाँ सोते हैं उसके ठीक ऊपर होता है, तो कोशिश करना हमें उसको बिल्कुल ऊपर ना रखने, क्योंकि वो earthquake के स्टेज के अंदर आपको सबसे ज़्यादा उससे दिक्कत होने वाली है, जो कि फ़ैन, सीलिंग फ़ैन आपके ऊपर टंगा हुआ है, तो आपको उसे थोड़ा सा दूर रखना है, उसे एंकर से बांध के रखना है, उसे ब्रेसेस से बांध के रखना है, जिससे वो टाइटली पकड़ में बना रहे, जिससे वो earthquake आने की स्टेज में आपके ऊपर ना गिरे। वो ब्रेकेबल आइटम्स को आपको हमेशा कैबिनेट्स के अंदर रखना है, जैसे कि बॉटल्ड फूड, ग्लास, ये सारी आइटम्स हैं, इनको हमेशा कैबिनेट्स के अंदर रखना है, ओपन एरिया में नहीं रखना, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आपको दिक्कत देती है जब earthquake आता है। तो जब कांच टूटता है, फटता है, तो वो ह्यूमन के ऊपर सबसे ज़्यादा उसका लॉस होता है। चाहे वो जहां आप सो रहे हैं उसके पास में कोई किसी भी तरह का सीनरी लगा होना, ग्लास से फ्रेम किया हुआ, वो सारी चीज़ें भी आपको इससे दूर रखनी है। मतलब जहां आप सोते हैं, जहां आप बैठते हैं, उससे ग्लास के आइटम या हैवी आइटम जो सीधा earthquake के स्टेज पे आप पे गिर सकते हैं, उसे आपको वहां से दूर इंस्टॉल करना है। जिसमें कि पिक्चर्स और मिरर स्पेशल हैं जिनको आपको जहां आप बैठते हैं या सोते हैं वहां से दूर रखना है। फिर electrical wiring, leakage, gas connection, इन सब चीज़ों को भी आपको चेक करते रहना है रेगुलरली, क्योंकि ये भी earthquake आने पे आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत दे सकते हैं। तो आपको इनको रेगुलर चेक करते रहना है। किसी भी टाइप का लीकेज गैस कनेक्शन में या इलेक्ट्रिक वायरिंग में कहीं भी कहीं खुलापन कहीं पर भी ना हो। वाटर हीटर, एलपीजी सिलेंडर या पीएनजी कनेक्शन जो भी आप यूज़ करते हैं वो प्रॉपर स्ट्रैप किया हुआ हो। कहीं भी अगर earthquake जैसी सिचुएशन आती है तो वो बहुत ज़्यादा इजीली वहाँ से डिटैच ना हो, क्योंकि अगर वो डिटैच होंगे तो वो इधर उधर जाएंगे। तो वो प्रॉपर अगर अच्छे ढंग से स्ट्रैप किया हुआ है तो वो आपके लिए बहुत फ़ायदे का सौदा रहता है। तो जो भी जैसे भी आप ये इंस्टॉल करा रहे हैं तो ये अच्छी तरह से स्ट्रैप्ड किया हुआ हो। पेस्टिसाइड और इन्फ्लेमेबल जो आइटम्स हैं उनको हमेशा आपको कैबिनेट्स के अंदर रखना है, क्योंकि ऐसी कोई स्थिति जब होती है कैबिनेट्स के अंदर रहती है तब भी वो चीज़ें बहुत हद तक सिक्योर रहती हैं। आपको इंडोर और आउटडोर आपके घर का जो एरिया है वहाँ हमेशा सेफ प्लेसेस को पहले से आइडेंटिफाई करके रखना है। जैसे कि मान लीजिए earthquake आता है तो आपको डाइनिंग टेबल, क्योंकि उस पर हार्डवुड लगा होता है, या आपका जो बेड है उसके अंदर स्पेस जो है वहाँ पर आपको अपने आप को सिक्योर फील होते हैं, क्योंकि ऊपर एक वुड की लेयर होती है। अगर किसी टाइप से भी कुछ डैमेज होता है ऊपर नीचे तो आपके ऊपर अगर लेयर है तो उसमें आप सिक्योर हो सकते हैं। तो हमेशा आपको earthquake जैसी सिचुएशन में बेड के अंदर, बेड के नीचे या फिर आपको डाइनिंग टेबल के नीचे थोड़ा सा सिक्योर फील होगा, तो आप थोड़ा सा आपका बचाव ज़्यादा हो सकता है। तो ऐसे प्लेसेस आपको आइडेंटिफाई करके रखने हैं।
चलिए अब बात करते हैं अगर आप ओपन स्पेस में हैं तो आपको क्या करना है। देखिए ओपन स्पेस में आपको कहीं पर भी building, tree, telephone, electric wire, flyover, bridge, इन सबसे दूरी बना के रखनी है, क्योंकि ये जल्दी डैमेज हो सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में इनसे आपको थोड़ी सी दूरी बना के रखनी है। उसके बाद आपको हमेशा इमरजेंसी टेलीफोन नंबर्स जैसे डॉक्टर, हॉस्पिटल, पुलिस, इन सब के इमरजेंसी फोन नंबर आपको याद होने चाहिए या आपकी लिस्ट में होने चाहिए कि जिससे इमरजेंसी पड़ने पे आप इन्हें कांटेक्ट कर सकें। आपको हमेशा अपने और अपने फैमिली मेंबर को डिजास्टर के टाइम पर जो स्टेप्स उठाने हैं उसके लिए एजुकेट करने की जरूरत है। आपको डिजास्टर मैनेजमेंट किट हमेशा रेडी रखने की जरूरत है। यहाँ पे आपको बैटरी ऑपरेटेड टॉर्च रखने की जरूरत है, साथ में एक रेडियो अगर आपके पास बैटरी ऑपरेटेड है तो उसे भी रखने की आपको जरूरत है। फर्स्ट एड किट जिसमें विद मैनुअल्स, उसमें कैसे कैसे आपको करना है वो इंपॉर्टेंट है आपको हमेशा रखना। फिर फूड में ड्राई टाइप के जो फूड्स हैं, पैक्ड फूड हैं, ये सब चीजें आपके पास अक्सर होनी चाहिए। ड्राई फूड के साथ साथ वाटर जो कंटेनर्स में हो वो भी आपको हमेशा रखने की जरूरत है। कैंडल, मैचेस आपको हमेशा वाटरप्रूफ जो कंटेनर्स हैं उनमें रखना चाहिए। नाइफ आपके पास होना चाहिए। एसेंशियल जो मेडिसिन्स हैं वो आपके पास होनी चाहिए। कैश, क्रेडिट कार्ड, ये सब आपके पास होने चाहिए। क्लोरिन टैबलेट्स जो आती हैं, जो वाटर प्यूरिफाई करती हैं, वो आपके पास होनी चाहिए। नाइफ आपके पास होनी चाहिए। मतलब अगर आप ओपन एरिया में रहते हैं तो ये सब चीजें आपके पास होनी चाहिए। और अगर आप अपार्टमेंट्स में रहते हैं तो वो मैं आपको पहले बता चुका था। तो ओपन और अपार्टमेंट में ये सब चीजें आपको अपने पास रखनी है, जिससे कि आप अपने आप को इमरजेंसी सिचुएशन में आपको सेव कर सके। वो यहाँ पर हमेशा आपको एक चीज ध्यान रखना है कि आपको एक फैमिली के अंदर इमरजेंसी के केस में कम्युनिकेशन प्लान को हर फैमिली मेंबर के साथ में डिस्कस करके रखना है, क्योंकि जब earthquake आ जाता है तब लोगों को समझ में नहीं आता कि हमें क्या करना है। तो ऐसे में अगर बच्चे, बूढ़े, जवान सब एक तरह से फैमिली के सभी फोन नंबर्स उनको पता हो, उनकी लिस्ट में हो, और किसी भी आपातकालीन स्थिति के अंदर उन्हें क्या करना है अगर पता है, किस किस से बात करनी है, तो उससे क्या है कि मान लीजिए बच्चे स्कूल गए हैं तो उस टाइम पर कैसे उन्हें कम्युनिकेशन सेटअप करना है, उनके वापस लाने का अरेंजमेंट कैसे करना है, या घर का मेल मेंबर बाहर है या फीमेल मेंबर बाहर है तो कैसे वो घर तक रीच आउट करें, तो उसके लिए इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर अगर सबके पास रहेंगे तो वो आपस में एक दूसरे को रीच आउट करके कनेक्टिविटी एस्टेब्लिश कर सकते हैं कि इमरजेंसी सिचुएशन में कैसे सब सेफ और सिक्योर हो पाए। और साथ में आपको यहाँ कम्युनिटी को भी एजुकेट करना है, सिर्फ अपना ही एजुकेट नहीं होना, क्योंकि आप एक कम्युनिटी में रह रहे हैं तो आपको कम्युनिटी को भी एजुकेट करने की जरूरत है कि डिजास्टर के टाइम पर आपको कैसे सिचुएशन को हैंडल करना है। तो खुद के साथ साथ उनकी भी डिजास्टर मैनेजमेंट जो एजुकेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। आपको अपनी कम्युनिटी के अंदर हमेशा earthquake ड्रिल भी करने की जरूरत है कि earthquake सिचुएशन में कम्युनिटी कैसे करे, आप अपने घर पे कैसे करें, आपको अपने फैमिली मेंबर्स को भी एजुकेट करने की जरूरत है। आपको गैस, इलेक्ट्रिक और वाटर के जो आपके रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो प्रोवाइडर्स हैं आपके, इनके जब भी रिप्रेजेंटेटिव आते हैं तो आपको हमेशा इमरजेंसी के केस में कैसे इसे शट डाउन करना है ये भी आपको इनसे समझ के रखना चाहिए। और साथ में कम्युनिटी को भी, फैमिली के साथ साथ कम्युनिटी को भी एजुकेट करना चाहिए इसके बारे में। चलिए अब समझते हैं क्या ऐसा काम है जो earthquake जब होता है तब आपको करना है। देखिए डूज एंड डोंट्स तो पहले क्या सावधानी बरतनी हुआ, लेकिन जब earthquake आ गया तब आपको क्या करना है ये समझ लेते हैं। अब आपको सबसे पहले मिनिमम मूवमेंट करनी है, क्योंकि मूवमेंट जब earthquake हो रहा है उसके शॉक्स आ रहे हैं तो उस टाइम पे मूवमेंट आपको ज्यादा दिक्कत दे सकती है। तो आपको मिनिमम सेफ प्लेस जो आपको, जैसे हमने डूज एंड डोंट्स डिस्कस किए, तो उस हिसाब से जो सेफर प्लेस है आपको वहां पहुंच जाना है। आपको इमीडिएटली बहुत ज्यादा मूवमेंट नहीं करनी है, क्योंकि ऐसी स्थिति में कितना वो रूप उसका बड़ा होगा, कितना वो इम्पैक्ट करेगा, कितना वो डेंट करेगा, ये आप अभी नहीं गेज कर सकते। तो जब ऐसी स्थिति आ जाती है तो आपको वहां पे मिनिमम मूवमेंट करनी है। आपको अपने स्टडी टेबल, अपना बेड या डाइनिंग टेबल के सबसे पहले उसके अंदर चले जाना है और अपना फेस और हेड को अपने आर्म से कोशिश करना है कि वो कवर कर लें, या फिर आप बिल्डिंग के जो मोस्ट इंटरनल कॉर्नर है वहां पे पहुंच जाना है और अपने फेस और हेड को कवर करना है, क्योंकि ऐसे टाइम पे जब ग्लास ब्रेक होता है तो वो सबसे ज्यादा आपको डैमेज करता है। तो आपको अपने फेस और हेड को सबसे पहले कवर कर लेना है। अगर पिल्लो आपको मिल सकता है तो पिल्लो से भी आप अपना फेस और हेड कवर कर सकते हैं। और जैसा मैंने बताया डूज एंड डोंट्स में कि आपको कहीं पर भी ग्लास या कोई हैवी आइटम है वहां से इमीडिएटली दूर हो जाना है, क्योंकि ग्लास अगर कुछ है तो वो आप जहां बैठे हैं, जहां लेटे हुए हैं, उस पर आपको बहुत ज्यादा डैमेज कर सकता है। तो आपको इमीडिएटली वहां से हट जाना है और आपको सेफेस्ट प्लेस पे पहुंच जाना है। ये भी आप ध्यान रखें, अगर लाइट चली भी जाती है तो स्प्रिंकलर सिस्टम और अलार्म हमेशा ऑन स्टेज के अंदर हो, क्योंकि वो भी आपको बहुत ज्यादा प्रोटेक्ट करते हैं। तो इस चीज का भी आपको हमेशा ध्यान रखना है। और अगर आप घर से बाहर हैं तो आपको building, tree, street light, utility wire, इन सबसे दूरी बना के रखनी है। और इमीडिएटली, मतलब ऐसी स्टेज अगर आ जाती है तो इमीडिएटली आपको इसके पास से हट जाना है और कहीं पर भी बिल्डिंग के पास नहीं रहना, क्योंकि अगर कुछ डैमेज होता है, बिल्डिंग गिरती है, तो उसकी कितनी लेंथ है उससे दूर हट के आपको रहना है। क्योंकि सबसे ज्यादा जो डैमेज होता है earthquake के केस में वो फ्लाइंग ग्लास, जो कि ग्लास टूटता है तो फ्लाइंग जब ग्लास होता है, ग्लास टूट के बिखरता है जब, उससे सबसे ज्यादा नुकसान होता है। और कोई हैवी आइटम जब बिखरता है, ऊपर से गिरता है, उससे भी बहुत ज्यादा नुकसान होता है। तो आपको इन दोनों से बच के रहना है। और अगर आप गाड़ी में ट्रेवल कर रहे हैं तो आपको बिल्डिंग, ट्री, ब्रिज, इन सभी से दूरी बना के रखनी है, यूटिलिटी वायर, इनसे भी दूरी बना के रखनी है और कहीं एक जगह गाड़ी रोक लेनी है। आपको मूवमेंट वहां पे जितनी पॉसिबल हो सके मूवमेंट को रोक लेना है। अगर आप मलबे के अंदर दब भी गए हैं तो आपको क्या करना है। देखिए, अगर मलबे के अंदर दब गए हैं तो किसी टाइप की आपको मैच स्टिक से लाइट नहीं करनी है, क्योंकि अगर कोई भी यूटिलिटी, अगर कोई भी यूटिलिटी गैस पाइप या इलेक्ट्रिक वायर वहां खुली है तो वो आपको दिक्कत दे सकती है, बहुत ज्यादा डैमेज उससे हो सकता है। तो ऐसे केस में उसे लाइटनिंग नहीं करनी है, मैच स्टिक आपको नहीं जलानी है। आपको कोशिश करना है कि वहाँ विसिल बजाएं, क्योंकि बहुत ज्यादा जब डस्ट वहाँ फ्लो कर रहा है तो आपको शाउट भी नहीं करना, क्योंकि अगर आप शाउट करते हैं तो ये पॉसिबिलिटी है कि डस्ट आपके अंदर चले जाए और आप चोक हो जाएं, आप सांस ना ले पाएं। तो ऐसी स्थिति में आपको विसिल मार के या कोई पाइप अगर आपके पास है तो उससे हिट करके आपको साउंड क्रिएट करना है और कोशिश जितनी हो सके वहां पे अपने फेस को कवर करके रखने की जरूरत है, क्योंकि डस्ट आपको सबसे ज्यादा हार्म देने वाला है। तो आपको वहां पर मैक्सिमम पॉसिबल हो सके तो विसिल बजा के किसी तरह अलार्म क्रिएट करना है कि जो आसपास के लोग हैं वो आपको पहचान सकें कि आप मलबे के अंदर दबे हुए हैं और वो आपको कहीं हद तक वहां से सेफली और सिक्योरली वहां से वो evacuate कर सकें। देखो, ये सारी चीजें तो डूज एंड डोंट्स हैं, लेकिन हम हमेशा चाहेंगे कि हमारे लिसनर्स सेफ और सुरक्षित रहें। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और भी ऐसे वीडियो देखना चाहें या अपने रिलेटिव से शेयर करें और साथ में सब्सक्राइब बटन करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत सारी जानकारी जो आपके फायदे की है वो लेके और भी आने वाला हूं, क्योंकि हम प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी मार्केट की हकीकत बताते हैं। नमस्कार, जय हिंद।